हेलो वीवर्स, रचनास क्रियेशन कर्ची से कलम तक में आपका स्वागत है, मैं हूँ रचना वेजिटेरियन ग्रूप की रेसिपी में सबसे टेस्टी और सबसे अच्छी रेसिपी कहलाती है कठल की सबजी भुना हुआ मटन, भुना हुआ चिकन तो बहुत खाते हैं नौनवेज के शौकिन पर अगर वेजिटेरियन में खाना हो तो चलिए बनाते हैं आज भुना कठल बहुत ही टेस्टी सबजी होगी, रोटी चावल के साथ बेस्ट कॉंबिनेशन तो सबसे पहले आदा किलो कठल के लिए लेना है कम से कम पांच या छे बड़े साइस के प्याज को धूल के लंबे काट लेना है एक पूरा लहसन और बड़ा टुकड़ा अधरक का लेना है खड़े मसालों में लेना है एक चम्मच खाड़ी काली मिर्च, तीन छोटी इलाइची, एक चम्मच राहजीरा और दो खड़े लाल मिर्चे इसको कूट लेना है बारीक, दरदरा पिसे मसालों में दो चम्मच गरम मसाला, दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और चुटकी भर हल्दी जो की common है अब कठल जब भी बनाते हैं तो कुकर में बनाते हैं क्योंकि कठल को गल्ले में लगता है समय तो कुकर चड़ा दिया कूकर में डाला 3 चमच सरसो का तेल साथ में इसमें मिलाएंगे 1 चमच घी जब भी कोई रिच रेसिपी बनाते हैं इस्पेशली जब कोई भुनी हुई चीज बनाते हैं भुनी वाली सबजी तो उसमें 1 चमच देशी घी के इस्तमाल करने से उसका स्वाथ बहुत अच्छा आता है तो इसलिए जब भी कोई ऐसी रिच रेसिपी बनाईए तो एक चमच घी का इस्तमाल करिए तेल गरम हो गया इसमें तड़का दिया तीन छोटी लैची एक चमच काली मिर्च एक चमच शाजीरा इन तीनों चीजों को अच्छे से कूट लिया है मिक्सी में आप सूखा दरदरा भी पीश सकते हैं मैंने इसको कूट के इस्तमाल किया है दो खडी लाल मिर्च तो यह जो साहजीरा है ना साहजीरा किसी भी भुनी हुई रेसिपी का स्वाथ बहुत बढ़ाता है अब मैंने यहां डाल दिया पांच प्याज लंबे कटे हुए आधा किलो कटल के लिए प्याज लगेगा पांच कम से कम बड़े साइज का क्योंकि यहां पर हम पानी का इस्तमाल कम करने वाले हैं और कुकर में बना रहे हैं तो पानी चाहिए तो प्याज का जो पानी छोड़ता है उसी से यह कठल बुनाता है इसलिए प्याज की मातरा जादा होती जिस तरह की नौन वेज में मटन बनाते समय प्याज की मातरा जादा होती है अब इसमें डाल दिया एक पूरा लेसन और अद्रक का टुकड़ा पीस करके या कूट करके जिस तरह से भी आप इस्तमाल करना चाहें मसाले वही common जो आपके पास होंगे दो चम्मच गरम मसाला पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और चुटकी भर हल्दी लाल मिर्च पाउडर एक चमच इसले क्योंकि खड़ा लाल मिर्च का भी इस्तमाल की और कुटीवी काली मिर्च का भी नमक एक से डेर चमच नमक अब इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है फ्लेम को मीडियम रखना है ताकि प्याज जो है वो पानी छोड़ सके मीडियम से भी जादा अच्छा होगा अगर आप इसको एकदम धीमे आज पे भूनते हैं थोड़ा से टाइम जादा लगता है बनने में लेकिन यह बहुत ही टेस्टी सबजी होती है अब इसमें कठल जो है वो कठल को धूल करके गरम पानी से धूल करके इसमें डाल दिया है कठल आधा किलो कठल है छोटे छोटे चुटे टुकडो में कटा हुआ अच्छे से mix कर दिया, flame को slow कर दिया और ढख करके इसको भूनना है जब तक कि प्याज पानी ना छोड़ दे प्याज जब पानी छोड़ेगा तो ही मसाले भून पाएंगे और कठल उसी के base से गलता है तो इसको बड़े अच्छे से इसको आपको 5-5-7-7 मिनट पे चलाना है बहुत ज़ादा बार-बार चलाने की जुरत नहीं है क्योंकि slow flame पर कठल को भूनना है तो भूने हुए कठल की दूसरी सबसे अच्छी चीज क्या है कि इसमें अगर आप दही का इस्तमाल करते है मैंने यहाँ पे इस्तमाल किया आधा कटोरी दही नौर्मल दही ना खटी ना मीठी नौर्मल दही जो होती है वो मैंने इस्तमाल किया अगर इस समय आपके पास दही अबलेबल नहीं है तो आप 2 टमाटर का पेस्ट करके इसमें जाल सकते हैं नहाला की दही जादा अच्छा स्वाद देती है अगर दही नहीं है तो टमाटर का इस्तेमाल कर ले कठल को बीच-बीच में चलाते रहें उतना ही पानी डालना है जितने से भी सीटी हो सके मीडियम फ्लेम पे आपको 6 सीटी चार से पांच तो कम से कम सीटी लगा नहीं क्योंकि कठल करने में टाइम लगता है इस तरह से धनिया पत्ती से गार्निशिंग करके सर्फ करिए रेसिपी अच्छी लगी होगी तो प्लीज से अबडेट रहना हो तो सब्सक्राइब और फॉलो बटन दबा लिजे प्रियों